राजधानी दिली में कोरोना से बचाफ के लिए जागरुकता भ्यान चलाया जा रहा है त्योहारों का सीजन शुरू हो गया है लोग त्योहारी सीजन के दौर में लगातार घरों से बाहर निकल रहे हैं अभी नवरातरे चल रहे हैं और ऐसे में लोगों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ये अभ्यान चलाया जा रहा है डिस्टिक अड्मिनस्टेशन साओधीस डेली की तरफ से हम यहां पर एक केंपेंच चला रहे हैं जागुकता का जहां पर कोविड अप्रोप्रेट बिहेवियर के बारे में जन जन को हम अवेर करवा रहे हैं इसी के तहट हमने कुछ IEC material बनवाया है, pamphlets, posters, banners जो prominent जगाओं के उपर लोगों के लिए हमने उनकी जागुकता के लिए लगाए हैं हम pamphlets बाटने का भी अभ्यान चला रहे हैं और इसमें छोटे-छोटे जो marches है, manageable numbers में उन्हें भी निकाला जा रहा है हमने अपनी standies हैं जो वो cinema घर, metro stations या इस तरह की public places हैं वहाँ पर भी लगाई हैं हाल ही में हमने दो gate भी बनवाए हैं जो की central market लाजपतनगर और कालकाजी मंदिर में लगाए गए हैं ये सारे प्रयास हमारी तरफ से किये जा रहे हैं कि जो त्योहारों का मौसम अभी चल रहा है इसमें कहीं लोग ये ना समझें कि अभी वो अपने behavior को थोड़ा लाक्सिटी ले आएंगे तो तब भी काम चल जाएगा हम ये इंप्रेसपोन करना चाहते हैं जन समुदाय को मीडिया के माध्यम से के अभी भी precaution रखना बहुत जरूरी है कोरुना की दवाई अभी भी आई नहीं है और ऐसे में अपने आपको अपने परीजनों को बचाए रखने का एक मात्र तरीका है कि सोशल डिस्टेंसिंग बनाएं मास्क लगाएं और अपने हाथ और मूँ के हाईजीन का ध्यान रखें ये कैमपेण दक्षिनी पूर्वी जिला प्रशाशन की ओर से आयोजित किया गया है जिससे लोगों के मन में कोरोना का भे कम न हो ये कैमपेण चलाना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि कोरोना केस अभी लगातार बढ़ रहे है और लॉक्डाउन काफी हद तक खोला जा चुका है ऐसे में लोग लापरवाही ना बढ़ते वे कोविट प्रोटोकॉल का पालन करें और अपने को इस महामारी से बचा कर रखें पंजाब के इसरी ग्रूप के लिए करुन अठाकुर के साथ आशुतुच कुमार की रिपोर्ट दिली कर दो के लिए मतार की बढ़ते हैं